हुआ है जाइज वेलकम और वेलकम बैक तो मैं चैनल इस में सलोनी और आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी यह मेकप लोग अगर आप यह वीडियो एंड तक देखते हो तो आपको तीन तीन बैनेफिट्स होने वाले हैं फर्स्ट आप इस वीडियो में सीखोगे स्मोकी आइस करना सेकेंड यह मेकप है पूरा ओयली स्कीन के लिए आपको यह हुआ जो जो मैंने मेकप प्रड़क्ट्स यूज करें है वही नौर्वल टू ओयली स्कीन के लिए बिल्कुल पॉफिक्ट है जो जो थर्ड बेनिफिट है वह यह है कि आप यह पूरा मेकप लूग सीखोगे इस वीडियो में अगर है वीडियो को लाइक करना है चैनल को सब्सक्राइब करना है और बैल आइकन को हिट जरूर करना है तब ही आप मेरे सारे फ्यूचर वीडियो देख पाओगे अदरवाइस आप तक मेरा एक वी वीडियो नहीं पहुच पाएगा तो वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक भी करना है तो यही था यही आईस का वीडियो तो वीडियो लेट्स गेट इंटो दिस वीडियो सो गाइस मैंने हैपटना सीटेम कम्प्रीट कर लिया है और नेक्स में यूज कर रहे हूं ब्लू हैवन फेस प्राइमर जो की नॉर्मल टू ओली स्कीन वालों के लिए बहुत अच्छा है ड्रा स्कीन वाले भी से यूज कर सकते हैं अच्छे से पहले अपने स्कीन को कर लोंगी बहुत बढ़िया से प्राइमर अप्लाई करोंगी तभी हमारा फाउंडेशन का जो बेस है वह बहुत अच्छा आएगा तो हमें 5 मिनट तक वेट करना है जब हमारा प्राइमर सेट हो जाएगा देन हमें नेक्स्ट स्टेप करना है नेक्स मैं ले रही हूं स्व आपके फेस को पुरा मैट रखेगा आपका फेस अगर ओली है तो अच्छे से आपके फेस पे और कंट्रोल करेगा नेक्स में यूज करूंगी मैट का आई सैडो पैलेट इसमें से मैं लाइट ब्राउन सैडो ले रही हूं यहां पर मैं एक ब्लैक स्मोके आइस करने वाली काजल यूज कर रही हूं मैं और यह बहुत अच्छा काजल है डाक है और जेट ब्लैक काजल है सो इसे मैं अपने आइलिट्स पे अपलाई करूंगी इसे मैं अच्छे से अप्लाई कर ले रही हूँ देन मैं एक पेंसिल ब्रेस ले रही हूँ और उसे मैं स्मूथली ब्लैंड करूंगी आप देख सकते हो और जो हमारा क्रीज है उसके नीचे ही हमारा ये जो ब्लैक काजल है जो मैंने अप्लाई के है वहीं पे रहना चाहिए अदर्वाइस पांडा भी बन सकते हो आप देन मैं ले रही हूँ ब्लैक सैडो और उसके उपर प्लेस कर रही हूँ थोड़ा थोड़ा ब्लैंड कर रही हूँ नेक्स मैं अगें सेम थोड़ा सा डाक सैडो ले रही हूँ उससे ब्राउन से थोड़ा सा डाक एंड क्रीज मे अच्छे से ब्लाइंड करोगे आपका आए मेकप उतना ही अच्छा लगिगा तो आपको अगर एक पॉफेक्ट स्मोकी आइस चाहिए देन आपको क्रीस से ऊपर नहीं जाना है और देन मैं अपने टीर डक्त को हाइलाइट कर ले रही हूं अपने ब्राववान को भी गैप जितनलीग आए यहां ब्लाइकर ब्लाइकर लेंगा Ol Bre 돌아 केकाजल यहां अपने ब छीयख डरीकी जलीगों पर इन आफज़स काजल को अपने ड़ाई कर रही हूं तो आपको आफाइस काने आपक्त है यहां गर्या पक्त कर नीुदर ऑपक ने ब्लाइकरा वहान है ठीक हमारे आइस में नेक्स में ले रही हूं फिट मी फाउंडिशन और मेरा सेड है 125 निउड बीज यह बहुत अच्छा सेड है और और ऑली स्कीन वालों के लिए भी बहुत अच्छा है सबसे पहले मैं अपने फिंगर से अपलाई कर रही हूं बेस बहुत अच्छा आएगा एक्ष्टरा फाउंडिशन अपका नहीं लगेगा देन में बीटी ब्लेंडर यूस कर रही हूं अधर्वार्वाइज अपका सारा फाउंडिशन अब्सॉर्ब हो जाएगा ब्यूटी ब ब्लैंड कर ले रही हूं इसे dry skin वाले भी यूज़ कर सकते हैं कोई भी serum वगएरा mix कर केस में उन पर भी बहुत अच्छा लुक देता है नेक्स में यूज़ कर रही हूं Swiss Beauty concealer और बिल्कुल थोड़ा थोड़ा अपने अडरा एरिया में ब्रिजर्ब्री नोज चेन फोर हेड पर अप्लाई कर लोंगी दें सेम ब्यूटी ब्लैंडर से मैं ब्लैंड कर लोंगी इस वीडियो में आप स्मोकी आई करना भी सीख जाओगे अच्छे से ब्लैंड कर दे रही हूं और अभी अब देख सकते हो मेरा फेस एक हाइलाइट हो गया है अगेन में यहां पर यूज़ कर रही हूं Swiss Beauty prime and set mattifying setting powder तो वहां पर मैंने डिटेल में नहीं बता पाया अधरवाइस जिसका टी जोन एरिया सिर्फ ओली होता है उसको सिर्फ अपनी टी जोन पर अप्लाई करना है अधर फेस पे मतलब अधर साइड आपको कॉंपेक्ट अप्लाई कर सकते हो अपने अकॉर्डिंग नेक्स में अपने नोस को और चिक को थोड़ा सा कॉंटर कर लूगी वीडियो थोड़ा फास जा रहा है और मैं थोड़ा जो बोल रही हूं क्योंकि मुझे डिटेल में थोड़ा बता आरी हूं इसलिए माइन मत करना नेक्स में यूज़ कर रही हूँ ब्लसा, आप कोई भी अपना फेबरेट ब्लसा यूज़ कर सकते हो इससे हमारा फेस और भी उभर के आएगा, हमारे फेस का जो फीचर होता है वो इनहेंस हो जाता है अगर हम सिंपली फांडिशन लगा के छोड़ देंगे तो हमारा फेस अच्छा नहीं लगेगा, हमारा फीचर इनहेंस नहीं होगा नेक्स में यूज़ कर रही हूँ स्विस ब्यूटी हाइलाइटर और इससे मैं अपने फेस के हाई पॉइंट्स को हाईलाइट कर लोगी जहां पर मुझे लगता है कि मेरा फेस वहां पर थोड़ा साइन करना चाहिए तो इसलिए मैं यहां पर अपने फेस के हाई पॉइंट्स पर हाईलाइट अप्लाइट कर रही हूँ नेक्स मैं यहां पर यूज करूँगी लाइट लिप्स्टिक पर्सोनी का यूज करूँगी बिल्कुल लाइट पिंक सैडो है तो इस सौरी लिप्स्टिक है सो सबसे पहले मैं यहां पर लिप्स को लाइन कर ले रही हूं देन मैं लिप्स्टिक फील करूंगी यहां पर और थोड़ा सा लाइट का इसू हो गया था क्योंकि मेरा मीरर जो है वो रिफ्लेक्ट कर रहा था सो दाट्स माइ फाइनल लोक और हाँ वन मोर थिंग अगर आप आइस पे हेवी जाते हो तो लिप्स पे बिल्कुल नियूड जाओ इससे बहुत अच्छा लुकाता है सो यही था आज का वीडियो अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना है चैनल को सब्सक्राइब करना है बैल आइकन को हिट करना है सब्सक्राइब करना है तो तिल देन बबाइ टेक करे स्यों नेक्स वीडियो बाइब आइस